हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने HDS tutorial पर स्वागत है। आज हम लोग class 6 का नागरिक का क्वेश्चन आंसर करने वाले हैं, चैप्टर 1। ओके, चैप्टर 1 का क्वेश्चन आंसर करने वाले हैं। चैप्टर 1 का नाम है हमारा समाज विविधता से भरा। तो चलिए देखते हैं, आइए जाने का पहला नंबर। पहला नंबर का क्वेश्चन है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। पहला नंबर देखिए, खाली स्थान संसार का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश है। तो इसका आंसर हो जाएगा भारत। ओके, भारत संसार का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश है, इसे नोट कर लीजिए। फिर देखिए सेकेंड नंबर, सेकेंड नंबर का क्वेश्चन है, मेघालय में खालिस्तान दुनिया में सर्वाधिक वर्षा वाले क्षेत्र के रूप में जाना जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा मासिनराम। ओके, मासिनराम मेघालय में है, जहाँ पर यह माना जाता है कि दुनिया में सबसे अधिक वर्षा मासिनराम में होता है। इसे नोट कर लीजिए, ये जीके का क्वेश्चन है, इसे आप याद कर लीजिएगा, बाद में भी काम आएगा। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट 3 नंबर की ओर। 3 नंबर का क्वेश्चन है, सरहुल खालिस्तान राज्य में मनाया जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा झारखंड। ओके, सरहुल झारखंड राज्य में मनाया जाता है। इसके बाद फिर देखिए 4 नंबर, संताली भाषा संविधान की खालिस्तान अनुसूचित में शामिल है। तो इसका आंसर हो जाएगा 8वीं। ओके, संताली भाषा संविधान की 8वीं अनुसूचित में शामिल है, इसे नोट कर लीजिए। फिर देखिए 5 नंबर, फिरन खालिस्तान राज्य का पारंपरिक परिधान है। तो इसका आंसर हो जाएगा जम्मू कश्मीर। ओके, फिरन जम्मू कश्मीर का पारंपरिक परिधान है। फिर देखिए नेक्स्ट सेकेंड नंबर, सेकेंड नंबर है अ तथा ब को मिलान कीजिए या फिर मिलाइए। तो देखिए इसको मिलान करना है, मैच करना है। देखिए यहाँ पर अ में नृत्य दिया हुआ है और ब में इधर राज्य दिया हुआ है। तो देखिए ए नंबर भांगड़ा, तो देखिए भांगड़ा कौन सा राज्य से संबंधित है? भांगड़ा पंजाब से संबंधित है। ओके, फिर देखिए नेक्स्ट बी नंबर छऊ, तो छऊ किससे संबंधित है? छऊ झारखंड से संबंधित है। उसके बाद देखिए सी नंबर भरतनाट्यम, तो देखिए भरतनाट्यम किससे संबंधित है? भरतनाट्यम तमिलनाडु से संबंधित है। फिर देखिए नेक्स्ट चांगलो, चांगलो किससे संबंधित है? तो चांगलो नागालैंड से संबंधित है, इसे नोट कर लीजिए। फिर देखिए ई नंबर गरबा, तो गरबा किससे संबंधित है? गुजरात से। तो इस तरीके से आप इसे मिलान कर लीजिए। इसे मैं और एक बार मतलब साफ साफ बना देता हूँ। देखिए सबसे पहला भांगड़ा ये हमारा संबंधित हो जाएगा दूसरे नंबर के साथ, पंजाब के साथ। फिर देखिए छऊ झारखंड के साथ, फिर भरतनाट्यम तमिलनाडु के साथ, फिर चांगलो, चांगलो नागालैंड के साथ और गरबा गुजरात के साथ। और यहाँ पर एक उत्तर प्रदेश ये एक एक्स्ट्रा दिया हुआ है, इसको किसी से मिलान नहीं करना है, इसे मिलान कर लीजिए। इसके बाद हम लोग बढ़ेंगे question answer की ओर। question answer का पहला नंबर देखिए, संविधान की आठवीं अनुसूचित में शामिल किन्हीं पांच भाषाओं के नाम लिखें। तो बताना है कि संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल पांच भाषा कौन कौन सा है। तो देखिए उत्तर, संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल पांच भाषाओं के नाम इस प्रकार हैं। पहला है असमिया, ख नंबर है बांग्ला, ग नंबर है गुजराती, घ नंबर है कश्मीरी और अंग नंबर है मलयालम। इसे नोट कर लीजिए। फिर देखिए सेकेंड नंबर का क्वेश्चन, सेकेंड नंबर का क्वेश्चन है, झारखंड में मनाए जाने वाले किन्हीं चार क्षेत्रीय त्योहारों के नाम लिखिए। तो झारखंड में मनाने वाले चार क्षेत्रीय त्यौहार का नाम लिखना है। देखिए उत्तर, झारखंड में मनाए जाने वाले चार त्योहारों के नाम, पहला सरहुल, दूसरा कर्मा, तीसरा सोहराह, ओके सोहराह और घ नंबर है टुसु पर्व। तो इसे आप नोट कर लीजिए। इसके बाद में बढ़ते हैं थ्री नंबर की ओर। थ्री नंबर का क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत में सर्वप्रथम किस राज्य का गठन भाषा के आधार पर किया गया? तो इसका आंसर देखिए, स्वतंत्र भारत में सबसे पहले उन्नीस सौ तिरपन में आंध्र प्रदेश का गठन भाषा के आधार पर किया गया था। उसके बाद देखिए चौथा नंबर, अच्छी आदतें सीखने में परिवार की क्या भूमिका है? तो देखिए अच्छी आदतें सीखने में परिवार की भूमिका रहती है, तो कैसे, किस प्रकार? तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा, अच्छी आदतें सीखने में परिवार की भूमिका अहम है। यह समाज की पहली इकाई है जिसमें हमें अच्छी आदतें, व्यवहार और संस्कार का ज्ञान प्राप्त होता है। परिवार में मिली अच्छी शिक्षा हमारा और हमारे देश की दशा और दिशा तय करती है। तो इसे आप नोट कर लीजिए। इसके बाद में बढ़ते हैं फाइव नंबर की ओर। फाइव नंबर का क्वेश्चन है, देश के विभिन्न राज्यों के तीन प्रमुख नृत्यों के नाम लिखें। तो देश में कोई तीन प्रमुख नृत्य का नाम लिखना है। तो उत्तर देखिए, देश के विभिन्न राज्यों के तीन प्रमुख नृत्य, पहला है तमिलनाडु का भरतनाट्यम, ओके, फिर ख नंबर यानी सेकेंड नंबर देखिए पंजाब का भांगड़ा और तीसरा देखिए असम का बिहू। तो इस तरीके से फाइव नंबर का आंसर कंप्लीट हो गया है, इसे आप नोट कर लीजिए। इसके बाद हम देखेंगे आइए चर्चा करें का, ओके। तो देखिए आइए चर्चा करें में सबसे पहला क्वेश्चन है, भारत में सांस्कृतिक विविधता पाई जाती है, स्पष्ट करें। तो बताना है कि भारत में सांस्कृतिक विविधता यानी कि जगह जगह पर अलग अलग सांस्कृतिक है, ओके, अलग अलग संस्कृति है, तो इसको स्पष्ट करना है। देखिए यहाँ पर चर्चा करें वाला क्वेश्चन है तो थोड़ा सा लंबा होगा, ओके, आप इसे चाहे तो नोट कर सकते हैं और इसे आप एक बार कम से कम नोट नहीं करना है तो सुन लीजिए, ताकि अगर एग्जाम में आया तो आप कुछ लिख सकें। तो देखिए उत्तर, भारत में धार्मिक, सामाजिक एवं सांस्कृतिक विविधता पाई जाती है। यहाँ विभिन्न धर्मों के मानने वाले लोग रहते हैं। सामाजिक स्तर में भी लोगों में विभिन्नता पाई जाती है। अतः यहाँ के लोगों की संस्कृति, रीति रिवाज, पूजा पाठ में अंतर होना स्वाभाविक है। अनेक जातियाँ होने के कारण उनके रहन सहन, खान पान भी अलग अलग हैं। एक ही गांव में रहने वाले विभिन्न धर्म एवं जाति के लोगों की जीवन पद्धति भी अलग अलग होती है। अलग अलग धर्मों के मानने वालों का धर्म ग्रंथ भी अलग है। हिंदुओं का धर्म ग्रंथ रामायण, महाभारत, इस्लाम धर्मावलंबियों का कुरान, ईसाइयों का बाइबल और सिखों का गुरु ग्रंथ साहिब है। तो इस तरीके से भारत में विविधता पाई जाती है। ओके, तो इसे आप नोट कर लीजिए। आंसर थोड़ा सा लंबा रहेगा ही क्योंकि चर्चा करना है, इसको विस्तार से लिखना पड़ेगा। इसे लिख लीजिए। इसके बाद में बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, विद्यालय समाज का लघु रूप है कैसे? तो बताना है कि स्कूल भी सोसाइटी का एक छोटा सा मतलब उदाहरण या फिर हम लोग छोटा रूप कह सकते हैं है, तो कैसे? तो इसका आंसर देखिए, विद्यालय हमारे समाज को बेहतर बनाने में अपनी भूमिका निभाता है। विद्यालय में विभिन्न धर्मों, जातियों के बच्चे बच्चियां पढ़ने जाते हैं, जिनका परिवेश अलग होता है। उन बच्चों का खान पान, रहन सहन एवं पहनावा अलग होता है। विद्यालय में सभी एक साथ खेलते हैं और अनुशासन सीखते हैं। बच्चों को सभ्य नागरिक बनाना विद्यालय का अहम दायित्व होता है। बच्चों की क्षमताओं को उभारने और उन्हें डॉक्टर, शिक्षक, वकील तथा राजनेता बनाने में विद्यालय का योगदान है। तो इसे आप नोट कर लीजिए। इसके बाद हम बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। तो देखिए हमारा अगला क्वेश्चन है, एक्चुअल में ये हमारा इस चैप्टर का लास्ट क्वेश्चन होगा। ओके, तो क्वेश्चन है, अनेकता में एकता भारत की विशेषता है कैसे? तो बताना है कि भारत में विविधता है, बहुत सारे जाति, धर्म, लोग अलग अलग के तरह, तरह के लोग रहते हैं, लेकिन भी यह भारत की विशेषता है। ओके, अनेकता में एकता, तो ये भारत की विशेषता है कैसे? तो देखिए इसका आंसर, भारत विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश है। संसार के प्रायः सभी धर्मों के अनुयायी यहाँ रहते हैं। यहाँ भौगोलिक, आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक एवं सांस्कृतिक विविधता पाई जाती है। यही विविधता भारत की विशिष्टता है, विशिष्टता है।
भारत एक विशाल देश है। भारत में धार्मिक, सामाजिक, सांस्कृतिक विविधता का संगम है। यह दुनिया के चार प्रमुख धर्मों हिंदू, सिख, जैन और बौद्ध का उद्गम स्थल भी माना जाता है। इस्लाम, ईसाई, पारसी आदि धर्म भी यहाँ मौजूद हैं। इन धर्मों में भी कई पंथ सम्मिलित हैं। हिंदू धर्म में शैव, शाक्त एवं वैष्णव, इस्लाम में शिया और सुन्नी, सिख में नामधारी एवं निरंकारी पंथ आदि पाए जाते हैं। तो इस तरीके से इसका आंसर कंप्लीट हो गया है, इसे आप नोट कर लीजिए। इस तरीके से हमारा चैप्टर 1 का क्वेश्चन आंसर कंप्लीट हुआ। आई होप आपको वीडियो समझ में आया होगा। कहीं पर दिक्कत हुआ होगा तो मुझे कमेंट कर दीजिए, मैं डाउट सेशन में क्लियर कर दूंगा। और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। इसी प्रकार के मेरे सभी वीडियो देखने के लिए इस सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके सब्सक्राइब करें और साथ ही यहाँ पर बेल आइकन को ऑल में क्लिक करें। इसके बाद HDS tutorial को टच करें, आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज ओपन हो जाएगा। अब आपको प्लेलिस्ट पर टच करना है, आपके सामने कुछ इस तरीके का मेरा सारा प्लेलिस्ट ओपन हो जाएगा, class 6, 7, 8, 9 सब्जेक्ट वाइज और चैप्टर वाइज। तो यहाँ से आप सारा वीडियो मेरा देख सकते हैं। धन्यवाद।